Hello, welcome to Masala Menu. मैं मंजू, आपकी कुकिंग दोस्त। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कुछ टाइम के बाद अभी त्योहारों का सीज़न स्टार्ट होने वाला है और त्यौहार मतलब मिठाई। तो चलिए आज कुछ मीठा बनाते हैं। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गुजरात की बहुत ही फेमस मिठाई मोहनथाल, जो वहाँ के हर घर घर में बनाई जाती है। मोहनथाल बनाने का एक तरीका होता है, अगर आप उस प्रोसेस को फॉलो करेंगे तो आपका मोहनथाल बहुत ही दानेदार बनेगा और बिल्कुल वैसा ही बनेगा जैसा हमें हलवाइयों के यहाँ मिलता है। बिना मावा के हम ये मोहनथाल बनाएंगे, फिर भी इसमें मावा का टेस्ट आएगा। वीडियो अच्छा लगी तो लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा। चलिए फटाफट से शुरू करते हैं बनाना मोहनथाल। मैंने यहाँ पर लिया है ढाई कप बेसन और बेसन को मैंने छान लिया है। ये पैकेट वाला बेसन है और अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी तीन टेबलस्पून घी। घी थोड़ा यहाँ पर मैं गुनगुना घी का इस्तेमाल कर रही हूँ। और अब इसमें ऐड कर देंगे तीन टेबलस्पून दूध। दूध भी हम गुनगुना ही लेंगे। तो तीन टेबलस्पून घी और तीन टेबलस्पून दूध हम इसमें ऐड कर देंगे हल्का गर्म। और ये जो स्टेप है इसको बोलते हैं मोयन देना। ये स्टेप बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसको आप स्किप नहीं कर सकते हैं। अगर आप इस स्टेप को फॉलो नहीं करेंगे तो आपका जो मोहनथाल है वो दानेदार नहीं बनेगा। तो घी और दूध को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम बेसन को इस तरह से हाथों के बीच में लेकर के मसलेंगे। करीब आठ से दस मिनट लग जाएंगे इस प्रोसेस को करने में। और उसके बाद जो हमारा बेसन तैयार होगा वो बहुत ही दानेदार बेसन होगा। और अब हम इसको दस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे और दस मिनट के बाद हम इसको छान लेंगे। तो दस मिनट हो चुके हैं। अब इस बेसन को हम छान लेंगे। तो ये हमें आटा छलने वाली छानने से इसको छान लेती हूँ। आप चाहें तो इस बेसन को मिक्सर ग्राइंडर में भी तीस-तीस सेकंड के लिए दो से तीन बार ग्राइंड कर सकते हैं और उसके बाद आप इसको छान सकते हैं, क्योंकि बहुत ही दानेदार बेसन है तो छलनी में से बहुत जल्दी से छनेगा नहीं। देखिए इस तरह का टेक्सचर हमको मिलेगा। बहुत ही दानेदार बेसन है, ये बारीक वाला पैकेट का बेसन है। और अब इसका टेक्सचर आप देखिए, तो इस तरह से मैंने इसको छान लिया है। और आप मिक्सी में चला कर के भी उस तरह से आप इसको छान सकते हैं, तो वो प्रोसेस ज़्यादा आसान रहेगा। पर मैंने इसको डायरेक्ट छलनी से छान लिया है। अभी कुछ दाने हैं, ये इसकी छनेंगे नहीं तो हम इनको हम छोड़ देंगे। तो ये देखिए हमारा पूरा बेसन छन चुका है और बहुत ही दानेदार इसका टेक्सचर है। अब हम इसको घी में फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक कप घी। देसी घी का आपको इस्तेमाल करना है इस मिठाई को बनाने के लिए। तो फ़िलहाल मैंने आधा कप घी इसमें ऐड कर दिया है और घी जब गर्म हो जाएगा तो उसमें हम बेसन ऐड कर देंगे।
बाकी बचा हुआ घी हम दो स्टेप में इसमें ऐड कर देंगे। कुछ लोग जो है दो कप बेसन में एक कप घी का इस्तेमाल करते हैं, पर अगर आप उतने ज़्यादा घी का इस्तेमाल करेंगे तो आपके मुंह में बहुत ज़्यादा घी आएगा जब आप इसको खाएंगे। तो ढाई कप में एक कप घी का अगर आप इस्तेमाल करें तो एकदम परफेक्ट इसका टेक्सचर रहेगा और बहुत ज़्यादा घी का टेस्ट भी हमारे मुंह में नहीं आएगा खाते टाइम। अभी आपको थोड़ा थिक लग रहा होगा, पर जैसे जैसे हम इसको भूनते जाएंगे इसका जो घी है वो सेपरेट होता जाएगा और ये बेसन काफ़ी लूज़ हो जाएगा। इसको हमें जो भूनना है वो बहुत लो फ्लेम पर भूनना है, लो टू मीडियम पर आप इसको रख सकते हैं और पेशेंस के साथ हमें इसको भूनना है, क्योंकि इसको भूनने में कम से कम 18 से 20 मिनट आपको लग जाएंगे। तो जब तक इसमें अच्छा सा गोल्डन कलर नहीं आ जाता तब तक हम इसको घी में अच्छे से भून लेंगे। मुझे करीब 20 मिनट हो चुके हैं इस बेसन को भूनते हुए और बेसन हमारा बहुत ही अच्छे से भुन गया है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इस बेसन में से। इसमें अब ऐड कर देंगे आधा कप दूध। दो बार करके मैं इसमें ये दूध को ऐड करूँगी और इसको हम लगातार चलाते हुए पकाएंगे। करीब चार से पाँच मिनट इसको हम और पकाएंगे। जब तक ये दूध पूरा सूख नहीं जाता तब तक हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। तो ऑलमोस्ट हमारा ये जो बेसन को भूनने का काम है कंप्लीट हो चुका है और इसके बाद हम गैस को ऑफ़ कर देंगे। पर गैस को ऑफ़ करने के बाद भी आप इसे लगातार चलाते रहें क्योंकि कढ़ाई गर्म है और अगर आप इसको इसी तरह से छोड़ देंगे तो ये बेसन हमारा जल जाएगा। तो ये हमारा दूसरा स्टेप भी कंप्लीट हो चुका है और अब बची है चाशनी। तो इस मिक्सचर को मैं एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ और इसी कढ़ाई में मैं इसके लिए चाशनी तैयार करूँगी। तो बेसन के मिक्सचर को मैंने निकाल दिया और उसी कढ़ाई में मैं ऐड कर देती हूँ सवा कप चीनी। हमने ढाई कप जो है बेसन लिया था तो उसका हाफ मैं यहाँ पर चीनी ले रही हूँ चाशनी बनाने के लिए। तो सवा कप मैंने चीनी ली है और सवा कप ही यहाँ पर पानी इसमें ऐड कर देंगे और इसको हम लगातार चलाते हुए जब तक कि चीनी मेल्ट नहीं हो जाती इसको पकाएंगे। और इसकी हमको एक तार की चाशनी बनानी है। अगर आपको सॉफ्ट मोहनथाल चाहिए जिसकी कि बर्फ़ी नहीं बनेगी, अगर आपको उस तरह का मोहनथाल चाहिए तो आपको आधे तार की चाशनी बनानी होगी। लेकिन अगर आपको बर्फ़ी जमानी है, इसको सेट करना है तो आप एक या डेढ़ तार की चाशनी इसमें बनाएं।
डेढ़ तार से ज़्यादा की चाशनी बनाएंगे तो मोहनथाल आपका बहुत कड़क हो जाएगा। चाशनी में मैंने ऐड कर दी है तीन से चार कूटी हुई इलायची, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। मैं किसी भी तरह के आर्टिफिशियल कलर का यहाँ पर इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, क्योंकि हमने बेसन को बहुत अच्छे से भूना था तो हमें किसी तरह का कलर डालने की ज़रूरत नहीं है। बेसन का कलर ही बहुत अच्छा आया है। चाशनी देखिए गाढ़ी हो चुकी है, पर अभी हमें इसको और पकाना है। इस चाशनी को आपको कैसे चेक करना है वो मैं अभी आपको बताती हूँ। चाशनी चेक करने के लिए आप एक कटोरी में थोड़ा सा ठंडा पानी लें और उसमें कुछ बूंदें चाशनी की डालें। देखिए चाशनी हमारी फैल नहीं रही है, एक ही जगह पे टिकी हुई है और अगर आप इसको हाथ में लेकर के चेक करेंगे तो ये बिल्कुल जेली की जैसी होगी, ना ये बहुत सख्त है ना ये बहुत लूज़ है। तो हमारी चाशनी जो है बिल्कुल परफेक्टली बनके तैयार है। और अब इसमें हम ऐड कर देंगे जो हमने बेसन का मिक्सचर भून के रखा था। चाशनी के साथ अब बेसन को अच्छे से मिक्स कर लें। फ्लेम को आप लो ही रखें और जब तक ये ड्राई नहीं हो जाता तब तक हम इसे लगातार चलाते हुए पका लेंगे। आप भी इस तरह से एक बार मोहनथाल अपने घर में ज़रूर से बनाएं और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए कि आपका मोहनथाल कैसा बना। तो देखिए हमारा मिक्सचर जो है काफ़ी ड्राई हो चुका है। बस ऐसा ही टेक्सचर हमको चाहिए इसका। गैस को हम बंद कर देंगे, पर थोड़ी देर आप इसको लगातार चलाते रहें क्योंकि हमारी कढ़ाई गर्म है तो ये जल सकता है। एक प्लेट को मैंने थोड़ा सा घी लगा करके ग्रीस कर लिया और अब इसमें ये मिक्सचर हम पूरा ट्रांसफ़र कर लेंगे और फिर इवनली आप चारों तरफ इसको फैला लें। इसको सेट होने में थोड़ा टाइम लगता है। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसको ओवरनाइट छोड़ सकते हैं और ये अच्छे से सेट हो जाएगा। अगर आपको जल्दी ही मोहनथाल तैयार करना है, जल्दी ही चाहिए, तो आप इसको पहले रूम टेम्परेचर पर आने दें, थोड़ा नॉर्मल होने दें और उसके बाद आप इसको फ्रिज में रख सकते हैं। फ्रिज में ये आराम से दो घंटे में सेट हो जाता है। मोहनथाल को कटे हुए बादाम और पिस्ता से गार्निश किया जाता है। तो मैंने इसमें यहाँ पर कटे हुए बादाम इसके ऊपर फैला दिए हैं और साथ में पिस्ता। पिस्ता को मैंने ब्लांच कर लिया था। हल्के गुनगुने पानी में पिस्ता आप थोड़ी देर के लिए रख दें, उसके बाद उनका छिलका उतर जाता है बहुत आसानी से और फिर आप उसको कट करके इस तरह से लगा सकते हैं। तो गार्निश करने के बाद अब आप इसको या तो ओवरनाइट छोड़ सकते हैं या आप इसको रूम टेम्परेचर पर आने के बाद फ्रिज में रख के सेट कर सकते हैं दो घंटे के लिए।
तो हमारा मोहनथाल बनके तैयार है। बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है और इसको आप 15 से 20 दिनों के लिए जो है रख सकते हैं। ये ख़राब नहीं होता है, पर इतने दिनों तक ये बचने वाला नहीं क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी बनता है। मोहनथाल को मैं पीसेस में कट कर लेती हूँ, पर यह अभी तक सेट नहीं हुआ है। तो इसके बाद मैं इसको फ्रिज में रख दूँगी दो घंटे के लिए, तो ये पूरी तरह से सेट हो जाएगा। तो ये थी हमारी आज की मोहनथाल की रेसिपी। उम्मीद करती हूँ कि आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो, रेसिपी पसंद आई हो तो उसे लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे फटाफट से सब्सक्राइब कर दें। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलूँगी आपसे एक नई और इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। Thank you for watching, have a good day, happy cooking, take care, bye bye.